चुटकी भर भस्म powder fairness magic spotless overnight cream कर देगा इतना गोरा। आज का टॉपिक ये है कि जो पाउडर मैंने बहुत दिन से आप लोगों से बात की हुई थी कि मैं फेयरनेस के लिए बताऊंगी, काफ़ी वन मंथ पहले से बताया हुआ था, वो पाउडर भस्म की आज बात करूंगी। और उसके साथ में आप लोगों का जो डिमांड है कि ओवरनाइट क्रीम बनाओ, वो क्रीम बना करके दिखा रही हूं मैं आज आपको। लेकिन रेसिपी शुरू होने से पहले मेरे वीडियो को लाइक कर लीजिए और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इसको भी मेरे main channel recipe with doctor Shalini की तरह चौदह लाख से ऊपर बनाइए ताकि एक मोटिवेशन मिले। आपका लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट मेरे मोटिवेशन को बहुत बहुत बूस्ट करता है। हाय एवरीवन, मैं हूं dr shalini और मैं हूं एक naturopath, M D in naturopathy. Naturopath अपने पेशेंट का ट्रीटमेंट हमेशा नेचुरल चीजों से करता है। आज का जो प्रोडक्ट है वो भी नेचुरल है, जो मैं लेकर के आई हूँ नेचुरल चीजों से। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर जो प्रोडक्ट ले रही हूँ वो है aloe vera gel. ये मेरा जेल जो है ये होममेड है, मैंने इसकी रेसिपी एक साल पहले शेयर की थी, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और link pin comment first comment में मिल जाएगा। लेकिन अगर आपके पास जेल बनाने की चीजें नहीं है और आप चाहते हैं कि आप मार्केट का जेल यूज करें तो वो भी सही रहेगा। और रेडीमेड जेल की भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में दे रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने हंड्रेड ग्राम जेल लिया है। उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे जो मेन की इंग्रेडिएंट है, yasad bhasma. ये है yasad bhasma. yasad bhasma ब्यूटी के लिए हमेशा से पुराने जमाने से बहुत काम आता आया है। इसके अलावा इसकी हेल्थ बेनिफिट भी है जो आने वाले वीडियो में मैं आपको जरूर बताऊंगी। फीमेल या male sexual problem, hormonal problem, ऐसे चीजों में ये बहुत यूज किया जाता है। जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा होता है। बट वो हेल्थ का सेगमेंट जब आएगा तो मैं बिल्कुल बताऊंगी। अगर आपको जरूरत हो तो आप बिल्कुल मुझसे कहिएगा, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि यशद का डिटेल चाहिए, और अगर मुझे मोटिवेशन उस कमेंट से मिलेगी, ज्यादा एक्साइटमेंट, तो मैं बिल्कुल बनाऊंगी। लेकिन आज ये मैं बताना चाहूंगी कि ये yasad bhasma ब्यूटी में कैसे काम आता है। ये Melanine Control के काम आता है। जो एक एसिड आपने सुना होगा जिंक ऑक्साइड, जो कि आपके एस पी एफ में बहुत हाई होती है, उसी तरह से ये एस पी एफ में हाई होती है। yasad bhasma के अंदर बहुत हाई मात्रा में जिंक पाई जाती है। ये एक भस्म है, जड़ी बूटी या मेटल का ही भस्म बनता है, जिससे दवाइयां बनती है या कोई उपटन बनता है। yasad bhasma को बहुत पुराने जमाने से ब्यूटी के उसमें लेकर के आया जा रहा है। ब्यूटी प्रोडक्ट जितने भी होते हैं या जो जानलेवा बीमारियां होती हैं उसमें इसको यूज किया जाता है। इनटेक का क्वांटिटी बहुत स्मॉल होता है, इसीलिए ध्यान दीजिएगा खाने से पहले आज आप किसी न किसी चिकित्सक या मेडिकल प्रैक्टिशनर से पूछें जरूर, या तो जब मैं वीडियो बनाए तो बिल्कुल देखें। यहाँ पर मैं ये सिर्फ वन पिंच ले रही हूँ, ये आइसक्रीम चम्मच है, ये ध्यान रखिए, यह one sixteenth of tea spoon है, मतलब सिर्फ एक चुटकी है जो आप इस स्क्रीन पर देख रहे हैं। इतना ही डालना है हंड्रेड ग्राम जेल में, उससे ज्यादा आप नहीं डालेंगे और उतना ही उसको मिक्स करना है। ये आपके फेस के डार्क स्पॉट, पिगमेंटेशन, किसी भी तरह की झाइयां या फिर किसी भी तरह का डिस्कलरेशन, tanning जो भी होगा, डलनेस, उस पे काम करेगा। आपके कोलेजन पे काम करेगा। ये बहुत बारीक होता है जो बहुत इजीली स्प्रेड हो जाता है, तो जेल में जा करके आपको पाउडरी या एक कीचड़ जैसा लुक नहीं देता कि केकी आपको फेस पे फील हो कि केकी है या फिर दरदरा सा लग रहा है, कुछ ऊपर से पैक लगा लिया, ऐसा आपको फील नहीं होगा। तो ये बहुत इजीली आपके मेल्ट हो जाते हैं फेस के अंदर, इसीलिए बहुत थोड़ा सा लगता है और बहुत इजीली उसको आप फेस पे स्प्रेड कर सकते हो। और ये मैं इसमें डालूंगी इस जेल के अंदर। ये आपके किसी भी तरह के प्रॉब्लम को बहुत स्लोली और सटल ढंग से बहुत इजीली स्मूथली ठीक कर देता है। जिनको जो ज्यादा एज की फीमेल्स होती है या मेल्स होते हैं, उनको भी ये प्रॉब्लम होता है कि उनके मेम्ब्रेन की जो झिल्ली होती है वो ड्राई होने लगती है, जिसकी वजह से रिंकल आने लगते हैं। उस टाइम भी ये बहुत अच्छा काम करता है। इंटरनल एक्टिवेशन दे देता है, जिस वजह से आपकी स्किन रिजेनुवेट होनी शुरू हो जाती है। हाई जिंक होने के कारण, हाई आयरन कंटेंट होने के कारण, हाई ए विटामिन ए होने के कारण और सी होने के कारण इसका रिजल्ट बहुत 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 बेस्ट होता है। तो ये मैं इसमें डाल रही हूँ, इसको मिक्स कर देंगे। और फिर नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो लेंगे वो होगा rosehip oil. Rosehip oil भी स्किन के लिए बहुत अच्छा माना जाता है और ये ऑयल स्टिकी नहीं होता ज्यादा। ये एसेंशियल ऑयल यहाँ पर यूज कर रही हूँ मैं, जो कि यहाँ पर ये ड्रॉप डालूंगी। ये मैंने फोर ड्रॉप लिया, ये ड्रॉपर ऐसा है कि आपको ज्यादा दिख रहा होगा, लेकिन फोर ड्रॉप है। ये आपके स्किन को इक्वल करता है। इसके अंदर विटामिन ई की मात्रा बहुत पाई जाती है। rosehip oil अपने आप में स्किन की किसी भी हाई डिजीज को बहुत इजीली खत्म करता है। तो आपको याद होगा जिन्होंने भी flawless white का सीरम बनाया था, बहुत ज्यादा रेडिएंट व्हाइट का मैंने बताया था आपको चार पांच महीने पहले, उनको भी मैंने rosehip oil बताई थी। ये गुलाब से नहीं निकलता है, ये एक डिफरेंट दाना होता है, एक जड़ी होती है, रोज हिप कहते हैं उसको, उससे निकलता है। और ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल होता है। विटामिन ई और ए दोनों इसमें बहुत अच्छे मात्रा में पाई जाती है। तो जो लोग कहते हैं कि मुझे विटामिन ए का सीरम चाहिए, तो अगर वो ये यूज करेंगे तो उनका कहीं हद तक पर्पस सॉल्व होगा। लेकिन मैं विटामिन ए सीरम भी बहुत जल्दी लेकर के आऊंगी। तो ये जो चार पांच ड्रॉप है ये मैं इसमें मिक्स कर रही हूँ। ये जो ऑयल मैंने डाला है ये मैंने अपने स्किन के अनुसार डाला है, तो ये आप थोड़ा ध्यान रखिएगा क्वांटिटी में कि कितना डालना है। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट ले रही हूँ ये है sandalwood oil, चंदन का तेल है। मैं जो चंदन का तेल खाती हूँ जो एडिबल है, मैं वही यूज कर रही हूँ। अगर आपको लगे कि आपके पॉकेट अलाउ नहीं करता है तो आप सस्ता एसेंशियल ऑयल भी यूज कर सकते हैं, लेकिन उसका रिजल्ट वेरी करेगा, ये जरूर होगा, क्योंकि कॉस्ट वही होती है जितना इस इस आप ड्रॉपर में देख रहे हैं इतना ही किसी कैरी ऑयल में मिलाया रहता है, इसलिए वो सस्ता होता है। उसी तरह से आप इतना लेकर के आप किसी भी तेल में मिला दीजिए, वो सस्ता हो जाएगा आपके लिए। तो वही होता है एसेंशियल ऑयल की जो बड़ी पंद्रह पच्चीस एम एल की बॉटल आप दो सौ में खरीदते हैं, इसी में मिलावट होती है। ये मैं चार ड्रॉप डाल रही हूँ, ये आपके स्किन के हर प्रॉब्लम को दूर करता है।
अगर चिकन पॉक्स का भी दाग होता है तो sandalwood oil लगाने से वो दाग चली जाती है। तो ये रिपेयरिंग का काम करता है, आपके स्किन में किसी भी तरह की स्पॉट्स होगी उसको रिपेयर करने का काम करेगा। इसमें इस ड्रॉपर के अंदर चार बूंद है, बट मैं ये कहना चाहूंगी एसेंशियल ऑयल बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। मैंने अपने स्किन के हिसाब से इसमें फोर फोर ड्रॉप्स डाले हैं। जिनका सेंसिटिव स्किन होगा वो वन ड्रॉप डालेंगे, नॉर्मल स्किन है तो टू या थ्री ड्रॉप डालें। पहले ड्रॉप डाल करके मिला के अपने चेहरे पे लगा के आप देख लो कि एक बूंद से ज्यादा झेल पा रहे हो, उससे ज्यादा झेल पा रहे हो, तब चार ड्रॉप लाना, क्योंकि चार ड्रॉप बहुत कोर है, वो फिफ्टी प्लस को सूट करता है, इसीलिए हाईली ड्रॉप मैं बता रही हूँ। पचास के ऊपर के लोगों को या मेल में लड़कों को भी ये जलन नहीं देगा, लेकिन अगर फीमेल है तो दो ड्रॉप के बाद इचिंग होनी शुरू हो सकती है, बहुत गर्म फील होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि एसेंशियल ऑयल बहुत गर्म करता है, बहुत बहुत एसिडिक किस्म का होता है। तो इस चीज को जरूर ध्यान रखिए क्वांटिटी का, कि one drop to four drop, rosehip oil भी और sandalwood oil भी one drop to four drop के बीच में आपको खुद तय करना पड़ेगा कि आपको एग्जैक्टली कितना लेना है। लेकिन one pinch, full pinch of yasad bhasma common है, उतना तो आपको लेना ही लेना है। और आपके स्किन में अगर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है कि एक्जिमा है या सोराइसिस है, तो वहां पर आप ये करेंगे कि टू थ्री पिंचेस डालेंगे, लेकिन नॉर्मल स्किन पे ये गलती मत करना। अगर सिर्फ पिगमेंट है तो आपके वन पिंच से काम चल जाएगा। ये चीज को ध्यान रखिए, जब प्रॉब्लम होती है तब कोई कंटेंट को बढ़ाते हैं, नहीं तो नहीं बढ़ाना चाहिए। तो ये मैं इसमें मिला लूंगी, ये इसमें मैं डाल ले रही हूँ। और सिंपल है, इसका कोई फॉर्मूला नहीं है, बस चार इंग्रेडिएंट मैंने डाले हैं, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाया है। कुछ लोग के क्वेश्चंस हो सकते हैं यहाँ पर कि विटामिन ई मिक्स कर सकते हैं, नहीं, मैं चाहती तो मैं rosehip oil की जगह विटामिन ई के कैप्सूल काट के डाल सकती थी, पर गर्मियों में अगर आप विटामिन ई डालेंगे तो आपके Pimples, दाने, फाइन छोटे छोटे दाने होने के बड़े चांसेस हैं। दूसरा, विटामिन ई समर फ्रेंडली नहीं होता है। जैसे ही आप सॉल्ट सिक्रीट होगा आपके फेस पे, मतलब कि आप स्वेट करेंगे, पसीना निकलेगा, तो उसका नमक और विटामिन ई रिएक्ट करके आपकी स्किन पे और भी दाने दे देगा और ब्लैकनेस आनी शुरू हो जाएगी आपको। तो ये चीज ध्यान रखिएगा कि विटामिन ई तभी लगाए जो ऑस्ट्रेलिया में है। ऑस्ट्रेलिया के लोग वहां पर ठंडक पड़ रही है वो लगा सकते हैं, लेकिन जहां जहां गर्मी पड़ रही है, सत्ताईस डिग्री से ऊपर है, वो ये गलती ना करें। ये मिक्स बहुत करना पड़ता है क्योंकि yasad bhasma डस्ट बहुत बारीक है, तो आपको बहुत मिलाना पड़ेगा। मैंने वीडियो में उतना दिखाया नहीं, काट दिया। ये काफी देर तक मिक्स किया है मैंने इसको, काफी देर तक, it means दस पंद्रह मिनट। तो ये आप ध्यान रखिएगा। कंटेनर इसका शीशे का होना चाहिए। मैं बाउल में आपको दिखा रही हूँ, कोई भी जार ले लो, अचार की जार ले लो, कोई भी ऐसी जार ले लो, उसमें आप इसको डाल के रखो। नहीं अगर आपको जार मिलता है तो मैं जार का लिंक दे दूंगी, अगर उसमें आपको कंफर्टेबल लगता है तो वो आप खरीद लो, उसमें रख लो।
उस टाइप का जार खरीद लो लोकली, उसमें रख लो। लेकिन शीशे के जार में रखोगे तो ज्यादा बेटर है प्लास्टिक कंटेनर से, because इसमें एसेंशियल ऑयल है। एसेंशियल ऑयल बहुत हार्ड होता है, वो किसी भी मेटल या धातु जैसे प्लास्टिक होती है उसमें भी कई केमिकल होते हैं, उससे रिएक्ट कर जाती है सम टाइम, जरूरी नहीं हर टाइम, सम टाइम रिएक्ट कर जाती है। इस चीज का बिल्कुल ध्यान रखिए। अब एप्लीकेशन पे आते हैं, इसको एप्लीकेशन करना कैसे। आप इसको रात में लगाएंगे, फेस क्लीन कर लीजिए, इसको लगाइए जितना, अगर आपका नॉर्मल स्किन है तो नॉर्मल लगाइए जैसे लगाते हैं, जितना आपके फेस पे स्प्रेड हो सकता है। अगर आपका ड्राई स्किन है तो थोड़ा ज्यादा लगाइए, लेकिन सेंसिटिव स्किन है तो बिल्कुल लगा के हल्का सा टिश्यू पेपर से पोंछ लीजिए कि इसमें अगर एक्स्ट्रा ऑयल होगा तो वो निकल जाएगा। ये चीज ध्यान रखिएगा, ये ऑयली स्किन के लिए भी है। उसके बाद अगर जिनको विटामिन सी की आदत है, मेरा विटामिन सी सीरम जो लोग यूज कर रहे हैं वो इसको अप्लाई करने के बाद एक या दो ड्रॉप विटामिन सी उसके ऊपर से इसके ऊपर लगाना, जब ये मालिश कर लोगे तब उसके ऊपर लगाना। और आ, गर्मी का दिन है तो ये ध्यान रखिएगा कि वो विटामिन सी जो मैंने बताई थी वो विंटर के हिसाब से बताई हुई है, तो उसमें जो मैंने बताया हुआ है ग्लिसरीन, उसकी मात्रा बहुत कम कीजिए, उसके उसको वन फोर्थ या वन एट्थ कर दीजिए अपने स्किन के हिसाब से। बहुत ग्रीसी रहेगा तो आपका स्किन खराब हो जाएगा। लेकिन विटामिन सी सीरम लगाना कंपलसरी नहीं है। जो लोग क्वेश्चन पूछेंगे नीचे की क्या लगाएं, इसलिए मैं बता रही हूँ आपको कि विटामिन सी अगर आप लगा रहे हैं तो इस ढंग से लगाएं।
आप में से कई लोग मुझसे पूछेंगे कि डे क्रीम भी चाहिए, तो समर में डे क्रीम होना नहीं चाहिए, मेरे हिसाब से एडवाइजेबल नहीं है कि समर में डे क्रीम आप यूज़ कीजिए। फिर भी अगर आप मांग रहे हैं तो इसी को आप यूज़ कर सकते हैं बहुत ईजिली। सुबह फेस वॉश करना है और फेस वॉश करने के बाद इसको अप्लाई कीजिए, लेकिन नॉर्मल हो, ड्राई हो, सेंसिटिव हो, कोई भी स्किन हो, आप एक वेट कॉटन से ऊपर से एक बार पोंछ लेना और जो बच जाएगा वो आपके फेस पे दिन भर काम आएगा। अगर आपका स्किन ऑयली है तो आप मत करना, नहीं तो आपका फेस ब्लैक हो जाएगा। इस चीज का ध्यान आपको रखना ही पड़ेगा। अगर आप इस चीज का ध्यान नहीं रखेंगे तो ये जो आपको बेनिफिट देना है ये लॉस देना शुरू होगा। ये इसलिए है क्योंकि इसमें दो एसेंशियल ऑयल है। एसेंशियल ऑयल की अपनी एक सीमा होती है, अगर उससे ज्यादा गर्मी उसको दी गई तो वो आपको ब्लैकनेस दे देता है। तो कई बार आपने देखा होगा मेरे सीरम के वीडियो के नीचे लिखा रहता है, मैम मैंने इसको यूज किया लेकिन मेरी फेस और ब्लैक होने लग गई है। ब्लैक नहीं होने लगती है, इतनी ज्यादा वहां हीट जनरेट हो रही है जो कि ऑयल, आपका जो एसेंशियल ऑयल है वो बढ़ रहा है, ज्यादा हो रहा है, इस वजह से। तो उसमें ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी कम करनी पड़ेगी कि उसकी गर्मी थोड़ी कम लगे। और लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा होता है उसको वाइप ऑफ कर लीजिए किसी भी टिश्यू पेपर से। जितना आपके स्किन को जरूरत है उतना वो लगा रह जाएगा। और आप मानिए, आप वो जो सीरम आपने रैक पे रख दिया होगा ना, कि अब इसको हम यूज़ नहीं करेंगे, जिस पे आपने बहुत सारे पैसे खर्च किए हैं, वो सीरम भी जो अब मैंने पिछली बताई थी वो आपका दोबारा यूज़ होगा और बहुत मार्वलस रिजल्ट देगा। एक बार आप ट्राई करके देखना इस बात को और अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा नीचे। जिस तरह sandalwood oil में वीडियो के नीचे बहुत लोगों ने फीडबैक दिया, जिसकी वजह से दूसरे लोग बहुत मोटिवेट होते हैं, तो thank you so much आपके फीडबैक के लिए। तो इस वीडियो में भी आपको विद इन टेन डेज बहुत सारे चेंजेस नजर आ जाएंगे। चार पाँच दिन में मुश्किल है, लेकिन दस दिन में बहुत अच्छा चेंज नजर आएगा। तो आप दस दिन के बाद बिल्कुल नीचे फीडबैक दीजिए कि आपको कैसा लगा, और मेरी ये रिसर्च, मेरा ये इन्फॉर्मेशन और मेरा ये एक्सपेरिमेंट आपको पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद हो पाए। तो फिर मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो पे किसी रेसिपी, इंफॉर्मेशन, स्किन केयर या हेयर केयर के साथ। और वेट लॉस वीडियो अभी आने वाला है तो काफ़ी सारा आएगा, तो don't dishearten कि आपको नहीं मिल रहा, कुछ दिन में मैं बिल्कुल वो भी डालने वाली हूँ। थोड़ा सा परहेज कीटो से है, लेकिन डरो मत, मैं कोई ना कोई उपाय ढूंढ लूंगी। तो फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।